Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये आज सुबह का लाइव मार्केट का एनालिसिस था जिधर मैं आपको खुद बताया था दोस्तों, स्टॉक इंडेक्स का जो रेस्टिंग पीरियड है वो है ये। अगर इंडेक्स का रेस्टिंग पीरियड ब्रेक कर रहा है ब्रेकआउट का, तो ज़्यादा से ज़्यादा फॉल देखने को मिलेगा, जिसका ब्रेकआउट लेवल हम लोगों के पास ये है। ये मैं आपको क्लियर विजन दिया। एंड सुबह जो फाइनल ब्रेकडाउन लेवल बनाया था, जिधर मार्केट में 22 अगस्त को गैप डाउन हुआ था, वो क्लोज करके तो फॉल करेगा, वरना उसके इन बिटवीन फॉल करेगा बताया। उसी तरीके से इसे कंप्लीटली क्लोज करने के बाद ही Nifty50 हम लोगों को दिया दोस्तों फॉल। अभी आज शाम होते होते यहाँ पे ट्रेंड किया रिवर्सल, पर कंप्लीटली क्लोजिंग नीचे है। इसका मतलब वो एनालिसिस के लिए काम नहीं आएगा, हमारे लिए ब्रेकआउट लेवल्स बनेंगी ये नीचे वाली, ठीक है। अभी यहाँ के ब्रेकआउट लेवल में हम लोगों को देखने को मिल रहा है रेस्टिंग पीरियड। क्या देखने को मिल रहा है? Resting period. रेस्टिंग पीरियड है कहाँ दोस्तों? 17456, 17431 के इन बिटवीन रेस्टिंग पीरियड है। अगर कल मार्केट बाउंस बैक करना है तो इसमें ही ट्रेंड लेके बाउंस बैक करना है। अगर मार्केट पॉजिटिव जाके रिवर्सल जाना है तो भी हम लोगों को चाहिए लेवल्स, तो वो लेवल्स निकलेंगी ब्रेकडाउन, आज का ब्रेकआउट एंड इन दोनों का लेवल, दोनों का लेवल समझो 223, 223 का मिड रेंज निकलेगा, 110 ले लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे, 110 ले लेंगे, 110 का मिड रेंज पकड़ेंगे। एंड कल अगर मार्केट पॉजिटिव जाने की कोशिश भी करता है या फर्स्ट हाफ में गैप अप भी ओपन करता है, पर सपोज समझो गैप अप भी ओपन करता है, 17615 से इसे ट्रेंड रिवर्सल लेना है, इससे मैक्सिमम स्टॉक आगे नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, गारंटी है नहीं जाएगा। एंड अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपन किया, इसे ऊपर आना है 17431 से, यही लेवल है, इससे ज़्यादा मार्केट आप लोगों को ट्रेंड नहीं देगा। अगर मैं यहाँ पे डाउन चेन लगाऊं तो डाउन चेन के अंदर आज ही ट्रेंड ब्रेक हुआ है। अगर कल के लिए ट्रेंड भी ब्रेक करना है, आप यहाँ पे देख सकते हो जिसका मिड रेंज हम लोगों ने निकाला है वही मिड रेंज का ट्रेंड बन रहा है, यानी ये लेवल का ट्रेंड बन रहा है जो आगे भी आप लोगों को इस्तेमाल होगा। जब तक ये लेवल्स ब्रेक नहीं होते तब तक आप लोगों को Nifty50 पॉजिटिव नहीं। अगर नीचे का लेवल ब्रेक हो गया तो कल सुबह से शाम तक Nifty50 complete pressure on selling पे ही देखने को मिलेगा दोस्तों। तो अभी के लिए मैं चलता हूँ। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपने अभी तक telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए।
एंड दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, कंटेंट अच्छा है, इन्फॉर्मेटिव है, नॉलेजेबल है, तो ये आप तक मत रखिए वीडियो, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना। Thank you.